पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, डिजिटल मीडिया के जनक Bharat Live देख रहे हैं आप और मैं विकास सिंह आपके साथ। क्या राजद 2024 सीट में जो 26 सीट उनके पास है, तमाम सीट हारने जा रही है? क्या राजद में नेताओं की कमी हो गई है? क्या राजद जो है अब एक साथ नहीं है, उसमें टुकड़े टुकड़े हो गए हैं? ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा कह रहे हैं राजद के ही नेता। जी हाँ, जिस तरीके से 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारी में तमाम पार्टियां लगी हुई है और तमाम पार्टियों में जिन नेताओं की टिकट कटी वो बागी हो गए, जिसके बाद फेरबदल का जो सिलसिला है पार्टी का, उसकी शुरुआत भी हो गई है, जिसमें एनडीए का साथ छोड़कर जो पार्टी के नेता जा रहे हैं वो महागठबंधन में शामिल हो रहे हैं, जिसके बाद महागठबंधन के नेताओं का गुस्सा फूटा है। वो अपने ही पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को एक पत्र लिखते हैं और उसमें उनसे पूछते हैं कि क्या राजद के नेताओं में कमी हो गई है, क्या राजद में अब वैसा कोई नेता नहीं बचा है जो चुनावी मैदान में उतर सके, क्या राजद में अब ऐसे नेता नहीं है जिन्हें हम सिंबल दे सके। ऐसे में अब देखने वाली बात होगी कि लालू प्रसाद यादव क्या कुछ इस पत्र का जवाब देते हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि जिस तरीके से राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ने लालू प्रसाद यादव को लेटर लिखा है, पत्र लिखा है, उसमें जानकारी मांगी है, जिस तरीके से देवेंद्र प्रसाद यादव का झंझारपुर सीट से उनका टिकट कटता है, जिसके बाद ये गुस्सा फूटा है। उनका साफ तौर पे कहना है कि क्या राजद में अब एक भी नेता नहीं है और यही कारण है कि बीजेपी और जेडीयू से जो नेता छोड़कर राजद में शामिल हो रहे हैं उन्हें उसी दिन शामिल करा लिया जाता है और उसी दिन उन्हें सिंबल देकर चुनावी मैदान में उतार दिया जाता है। एक तरफ हम बात करें राजद को मजबूत करने की, तो राजद इससे मजबूत नहीं हो रहा है, बल्कि आपस में राजद टूटता हुआ जा रहा है। राजद के भविष्य तेजस्वी प्रसाद यादव को भी आगे करके ऐसा रणनीति जो अपना रहे हैं, ये रणनीति राजद के लिए ही भारी पड़ सकती है। और जिस तरीके से राजद 2019 में एक भी सीट नहीं जीत पाई थी, वैसे ही जो 26 सीट पर इस वक्त चुनाव लड़ रही है, ऐसे में एक भी सीट नहीं जीत पाएगी। ये सब कुछ बता रहे हैं देवेंद्र प्रसाद यादव। देवेंद्र प्रसाद यादव इतने पर ही नहीं रुकते हैं, उन्होंने साफ तौर पे जिस तरीके से सन ऑफ मल्लाह जो है वो महागठबंधन में शामिल होते हैं, उन्हें 3 सीट दे दी दे दी गई है, इस पर भी उन्होंने अपना चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिस तरीके से महागठबंधन में आज से नहीं वर्षों से जो घटक दल है उन्हें एक-एक सीट दी गई, और जबकि सन ऑफ मल्लाह यानी कि मुकेश सहनी जैसे ही महागठबंधन में शामिल होते हैं उन्हें 3 सीट दे दी जाती है। इस पर उनका गुस्सा फूटा है और उन्होंने इसका भी लालू प्रसाद यादव से जवाब मांगा है कि आखिरकार अपने ही पार्टी को क्यों पीछे किया जा रहा है, अपने ही पार्टी के नेताओं को क्यों पीछे किया जा रहा है। जो पार्टी वर्षों से साथ दे रही है उसे एक सीट क्यों दिया गया। पप्पू यादव पर भी उन्होंने चुप्पी तोड़ते हुए कहा कि पप्पू यादव जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव से देर रात मुलाकात करके दिल्ली गए हुए थे और दिल्ली में उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कर लिया, उसके बाद वहां से बीमा भारती को क्यों उतारा गया चुनावी मैदान में, जबकि सभी को पता था कि वहां से पप्पू यादव को चुनाव लड़ना है, उसके बाद राजद पूर्णिया सीट अपने पास क्यों रख ली। इससे साफ जाहिर होता है कि जो कांग्रेस जीतने वाली सीट थी वहां से राजद उम्मीदवार खड़े होते हैं और जहां से राजद को जीतने वाली सीट थी वहां से कांग्रेस और अन्य दल के जो उम्मीदवार हैं वो खड़े हो रहे हैं। वैसे में उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि जिस तरीके से 2024 का चुनाव लड़ रही है राजद और महागठबंधन, उन्हें नहीं लगता कि एक भी सीट जीत पाएंगे। हालांकि महागठबंधन दावा कर रही है कि 40 की 40 सीट जो है वो जीत कर दिखाएंगे, लेकिन जिस तरीके से देवेंद्र प्रसाद यादव जो है लालू प्रसाद यादव को खत लिखे हैं, लेटर लिखे हैं और जवाब मांगे हैं, उसके बाद देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ निकलकर सामने आता है। और इससे साफ जाहिर हो रहा है कि महागठबंधन में अब टूट की जो आसार है वो बढ़ती जा रही है और उपाध्यक्ष जो हैं उन्होंने ही अब राष्ट्रीय अध्यक्ष से जवाब मांग लिया है। तो ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा Bharat Live के साथ। दीजिएगा इजाजत, धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।